78,000 वर्ग किलो मीटर जमीन आज भी पाकिस्तान के कबजे में हमारे देश की है जब नोक तंद्र की एक तरीके से हत्या की गई देश में एमर्जंसी लगाई गई उस समय भी कांगरिस के ही सरकार थी पटवारे का घाओ अभी पूरा नहीं हुआ था पाकिस्तान ने सेना के भेश में कबाईली हमला कर दिया और मेरे भाईयों 78,000 वर्ग किलो मीटर जमीन कितना? 78,000 वर्ग किलो मीटर जमीन आज भी पाकिस्तान के कबजे में हमारे देश की है ये काम किसके समय में हुआ? मित्रो ये काम भी कांगरिस के ही समय में हुआ और उस समय के प्रधान मंत्री थे पंडित जवाहर लाल निहरू पहला काम उसके बाद चीन हमारे देश के उपर आक्रमन करता है और चीन के कबजे में आज भी 23,000 वर्ग किलो मीटर जमीन है ये काम किसके समय में हुआ? कांगरिस के 1771 में 1771 में हिंदुस्तान के इतिहास में एक अभूद पूर्व घटना घटी कि पाकिस्तान के 92,000 सैनकों को हमारी देश की सेला ने बंदी बनाया था कितना 92,000 लेकिन मेरे मित्रो उस समय एक आउसर था उस समय एक आउसर था हमारे पास अगर ससक्त भारत होता मजमूद भारत होता दिल इच्छा सक्त वाला भारत होता मोदी वाला भारत होता तो 92,000 सैनक जाने के पहले पाकिस्तान के द्वारा जो हमारी जमीन कबजा करके रख ली गई है उन सारी समस्यों का निदान हो सकता था यदि कांगरस के प्रदान मंत्री की जगा नरेंद्र मोदी प्रदान मंत्री होते भारतिये जंता पर्टी का प्रदान मंत्री होता तो 92,000 सैनक योँ ही ना चले जाते जब लोक तंद्र की एक तरीके से हत्या की गई देश में एमर्जंसी लगाई गई उस समय भी कांगरस के ही सरकार थी और 1784 में जब सिखों का कतले हों किया गया उस समय भी कांगरस की ही सरकार थी